हेलो, तो आज हम reproduction इन organisms के बारे में पढ़ेंगे। अब reproduction important क्यों है ये समझने के लिए हम एक सिंपल फूड चेन को देखेंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि ये फूड चेन में प्लांट जो है वो सन की एनर्जी यूटिलाइज करके अपने लिए फूड बनाती है। हर्बीवोर्स जो है वो प्लांट्स को खाती है और इसके लिए प्लांट्स उसके लिए इकलौता फूड सोर्स है। और मैन के लिए हर्बीवोर्स और प्लांट्स दोनों भी फूड सोर्सेज हैं। तो अगर इस फूड चेन में अगर प्लांट्स से रिप्रोड्यूस करना बंद कर दिया तो क्या होगा, प्लांट सारे अर्थ पर मरने लगेंगे, ऊपर से हर्बीवोर्स अपना एकलौता फूड सोर्स खो देगा तो वो भी मरने लग जाएंगे, और मैन के लिए दोनों फूड सोर्स भी गायब हो जाएंगे तो मैन भी मरने लग जाएगा। तो अगर आप एक फूड वेब को देखेंगे तो आप इसमें देख सकते हो कि ये सारे organism जो फूड वेब में हैं वो प्लांट से अल्टीमेटली रिलेटेड है। तो अगर प्लांट से रिप्रोड्यूस करना बंद कर दिया तो ये सारे organisms अफेक्टेड होंगे और अल्टीमेटली ये भी मरने लग जाएंगे। तभी आप देख सकते हैं कि reproduction इतना important क्यों है अर्थ पर। अब reproduction समझने के लिए पहले हमें organisms के लाइफ स्पैन्स के बारे में समझना होगा। अब लाइफ स्पैन्स क्या होता है? लाइफ स्पैन जो है वो organisms के बर्थ और डेथ के बीच का टाइम को हम लाइफ स्पैन कहते हैं। अब मोस्ट organisms में लाइफ स्पैन जो है वो थ्री phases में बटा हुआ है। पहला है जुवेनाइल फेज, सेकेंड है रिप्रोडक्टिव फेज और लास्ट है सेनेसेंस फेज। तो ये phases के बारे में हम आगे चैप्टर में पढ़ेंगे डिटेल में, लेकिन इस चैप्टर के लिए रिप्रोडक्टिव फेज सबसे इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि रिप्रोडक्टिव फेज में organism reproduction कर सकता है। तो अभी हम डिफरेंट organisms के लाइफ स्पैन्स को देखेंगे और उसे एक दूसरे से कंपेयर करेंगे। अब एक एक्सट्रीम पर है मेफ्लाई जिसका लाइफ स्पैन है लेस देन फाइव मिनट्स, और दूसरे एक्सट्रीम पर है बैनियन ट्री जिसका लाइफ स्पैन है मोर देन अ थाउजेंड ईयर्स। तो इन दोनों के बीच में सारे organisms आते हैं और इनके लाइफ स्पैन एक दूसरे से बहुत ही अलग है। जैसे कि रोज प्लांट जिसका लाइफ स्पैन है अबाउट टेन ईयर्स, या बनाना ट्री जिसका लाइफ स्पैन है ट्वेंटी फाइव ईयर्स, या फिर एलिफेंट्स जिनका लाइफ स्पैन है एट्टी ईयर्स, या ईल्स जिनका लाइफ स्पैन है वन फिफ्टी ईयर्स। अब क्योंकि इनके लाइफ स्पैन्स एक दूसरे से बहुत अलग है, इसलिए ड्यूरिंग द लाइफ स्पैन्स भी जो वो ऑफस्प्रिंग पैदा करते हैं वो भी नंबर में बहुत अलग होंगे। जैसे कि मेफ्लाई जिसका लाइफ स्पैन बहुत ही कम है, वो अपने लाइफ स्पैन के दौरान बहुत ऑफस्प्रिंग को पैदा करके फिर मर जाते हैं। लेकिन बैनियन ट्री जो है उनका लाइफ स्पैन बहुत ही लंबा है, इसलिए इन इसके दौरान वो बहुत कम ऑफस्प्रिंग को पैदा करते हैं एज कंपेयर टू मेफ्लाई। तो इसलिए लाइफ स्पैन जानना बहुत ज़रूरी है एक organism का, क्योंकि वो हमें अंदाज देती है कि ये organism कितने नंबर ऑफ ऑफस्प्रिंग पैदा कर सकते हैं।
अब reproduction का मीनिंग क्या है? तो अगर हम ये वर्ड reproduction को ब्रेकअप करेंगे हमें दो वर्ड्स मिलेंगे, एक है री, दूसरा है प्रोडक्शन। अब री का मीनिंग है अगेन, तो reproduction का मीनिंग है प्रोड्यूस अगेन। अब इंपॉर्टेंस क्या है reproduction का? तो बेसिकली एक organism जब ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस करती है तो वो ऑफस्प्रिंग वो organism से मिलता जुलता है, तो मतलब इसके लिए वो organisms का स्पीशीज जो है वो कंटिन्यूसली मेंटेन होता है अर्थ पर। तो इसके लिए इंपॉर्टेंस क्या है reproduction का? To maintain the continuity of the species on the planet. अब फैक्टर्स क्या है जो reproduction को अफेक्ट करती है? वो है दो, एक है हैबिटेट, दूसरा है एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी। अब अगर हैबिटेट को हम देखेंगे तो हार्श एनवायरनमेंट्स में मोस्ट organisms ऑफस्प्रिंग को अपने बॉडी के अंदर कैरी करती है। क्यों? क्योंकि बॉडी के अंदर टेम्परेचर मेंटेन होता है और ऑफस्प्रिंग को, को एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से कोई कनेक्शन नहीं होता। इसके वजह से ऑफस्प्रिंग जल्दी डेवलप भी होता है। अब एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी कैसे अफेक्ट करती है reproduction को? तो आपको पता ही है कि एक प्लांट एनिमल से रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि प्लांट का जो एक, का जो sexual फीचर्स है वो एनिमल से एकदम ही अलग है, इसके लिए वो लोग अपने एक दूसरे से रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते। अब फाइनल क्या है reproduction के टाइप्स? Reproduction के दो टाइप्स है, एक है asexual और दूसरा है sexual. अब asexual reproduction में एक ही पेरेंट इन्वॉल्व है और इसमें गैमेट्स फॉर्म नहीं होते। Sexual reproduction में यूजुअली टू पेरेंट्स होते हैं, कभी कभार एक पेरेंट भी होता है और इसमें हमेशा मेल और फीमेल गैमेट्स फॉर्म होते हैं। अब गैमेट्स क्या है? आपको याद है कि गैमेट्स जो है वो है sexual reproduction में जो रिप्रोडक्टिव सेल्स होते हैं वो गैमेट्स बोलते हैं हम। तो अभी आपको थोड़ा इंट्रोडक्शन मिला reproduction के बारे में। तो अब हम कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ sexual reproduction के बारे में पढ़ेंगे। पहला है कि ये यूजुअली बाय पेरेंटल होता है। इसका क्या मतलब है? बाय मतलब है टू, तो usually two parents involve in sexual reproduction, लेकिन कभी कभार एक पेरेंट भी इन्वॉल्व होता है। नेक्स्ट है गैमीट्स हमेशा फॉर्म्ड होते हैं sexual reproduction. थर्ड पॉइंट ये है कि फर्टिलाइजेशन जो कि है fusion of male and female gametes, ये हमेशा होता है sexual reproduction में। फोर्थ पॉइंट ये है कि इसमें दोनों माइटोसिस और मियोसिस प्रोसेसेस इन्वॉल्व है। और फिफ्थ पॉइंट है कि जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस है sexual reproduction में वो पेरेंट्स से जेनेटिकली आइडेंटिकल नहीं होते। क्यों? क्योंकि इसमें मेल और फीमेल गैमेट फ्यूज होकर ऑफस्प्रिंग देता है, इसलिए इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो कॉम्बिनेशन है मेल और फीमेल पेरेंट का, लेकिन ये आइडेंटिकल किसी भी पेरेंट से नहीं है। लास्ट है कि मल्टीप्लिकेशन जो होता है ऑफस्प्रिंग का, ये इतना रैपिड नहीं होता जैसे हम asexual reproduction में देखते हैं।